हेलो दोस्तों, जय हिंद, कैसे हो आप सब? एक बार आपके अपने चैनल Exam track पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों, जैसे कि आपको पता है CISF fire constable की 1149 पोस्ट अभी लिख ली हुई है। हाल ही में इनका फॉर्म भरा गया है फरवरी और मार्च में, ठीक है ना। सो बहुत से बच्चे कमेंट कर रहे हैं, सर इसका पेपर का लेवल कैसे रहने वाला है, पिछली बार की कट ऑफ क्या गई थी जो उसका एग्ज़ाम हुआ था लास्ट बार 2017 में, एंड इसका एग्ज़ाम पैटर्न कैसे रहने वाला है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको सारी बात ए टू जेड क्लियर कर दूंगा, तो इसलिए प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, ठीक है ना। तो सबसे पहले तो मैं आपको बिना कुछ देरी करते हुए ये बता देता हूँ उसका एग्ज़ाम पैटर्न क्या रहने वाला है। देखो, एग्ज़ाम पैटर्न में बता दूँ आपको, इसके 100 क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। 100 क्वेश्चन आपको 100 मार्क्स के मिलेंगे और 120 मिनट टाइमिंग होगी, ठीक है ना। 120 मिनट मतलब 2 घंटे, तो टाइमिंग की तो कोई कमी नहीं है। जबकि आपको पता है यूपीएसआई में 120 मिनट में 150 क्वेश्चन करने थे, इसमें 120 मिनट में कुल 100 क्वेश्चन करना है। तो कहीं ना कहीं इसका लेवल का जो क्वेश्चन होगा कहीं ना कहीं अच्छे लेवल का क्वेश्चन होगा, इस हिसाब से भी आप अंदाज़ा लगा सकते हो, क्योंकि टाइम इसमें काफ़ी है, ठीक है ना। 120 मिनट में 100 क्वेश्चन मतलब टाइमिंग आपको काफ़ी अच्छा टाइम दे रखा है, ठीक है, और 100 ही मार्क्स के हैं। अब मैं बताता हूँ कौन कौन सब्जेक्ट आने वाले हैं। सब्जेक्ट एक तो आपका मैथमेटिक्स आने वाला है जिसके 25 क्वेश्चन आएंगे, रीजनिंग आएगा जिसके भी 25 क्वेश्चन आएंगे, फिर उसके बाद आपका जीएस और जीके, ठीक है ना, जीएस और जीके दोनों आएंगे, ये भी 25 क्वेश्चन का है। और फिर English या Hindi में से कोई एक, दोनों नहीं, जोन सा भी बच्चा चुनना चाहे, जैसे ऐसे जीडीए में हुआ था English Hindi में से कोई एक बच्चा चुन सकता है, तो ऐसे भी, ऐसे ही इसमें भी English Hindi में से कोई एक 25 क्वेश्चन आएंगे, ठीक है। तो ये 25 25 चार बार मिला के ये हो गए 100 क्वेश्चन, और एक क्वेश्चन एक मार्क्स का होगा, तो 100 मार्क्स का आपका पेपर होगा, ठीक है ना। 120 मिनट आपको टाइम मिलेगी। तो ये तो सबसे पहले हो गई मेनली आपकी बात एग्जाम पैटर्न की। मैं एग्जाम पैटर्न क्यों बता रहा हूँ, क्योंकि मैं बता दूँ बहुत से बच्चे एग्ज़ाम पैटर्न को ही नहीं समझ पाते, और जब एग्ज़ाम पैटर्न को नहीं समझ पाते तो उस हिसाब से वो सिलेबस नहीं समझ पाते। तो ये सबसे बच्चों का सबसे बड़ा डीप होल रहता है कि वो अपने सबसे पहली बात तो अपने एग्ज़ाम पैटर्न और सिलेबस को समझें, फिर उस हिसाब से वो तैयारी पे लगें, ठीक है। मैं मानता हूँ इसमें पहले फिजिकल होगा, बट सबसे बड़ी बात बता दूँ, फिजिकल सिर्फ क्वालिफाइंग है, उसमें कोई कंपटीशन नहीं है। आपको 5 किलोमीटर करना है 24 मिनट में, जो कर लेगा वो सिलेक्टेड है। जो मेन कंपटीशन वो आपका रिटन एग्जाम में होगा, मैं आपको बता दूं, भले इसका रिटन एग्जाम फिजिकल के बाद है, बट फिर भी मेन कंपटीशन आपका रिटन एग्जाम में ही है, ठीक है। क्योंकि फिजिकल क्वालिफाइंग है और रिटन के हिसाब से ही आपको फाइनल मेरिट लिस्ट में सिलेक्शन होगा, क्योंकि रिटन के हिसाब से ही कट ऑफ लगेगी, ठीक है। पिछली बार भी ऐसे हुआ था और अब की बार भी ऐसे ही होने वाला है। बल्कि मैं बता दूँ अब की बार तो और हार्ड कॉम्पिटिशन है पिछली बार के मुकाबले, जो कि सब, सब जगह ही देखा जा रहा है। चाहे आप अभी यूपीएसआई की देख लो, उसमें भी कितनी हाई कट ऑफ गई है, तो इसमें भी ऐसे ही रहने वाला है, ठीक है दोस्तों। अब दूसरी बात मैं आपको बता दूं, इसका पेपर का लेवल कैसा रहेगा। तो भाई पेपर का लेवल काफ़ी सही लेवल का रहेगा, क्योंकि जो इसमें बच्चे मांगे गए हैं वो 10+2 मांगे गए साइंस एंड मैथ्स, ठीक है ना, आपको पता भी होगा। तो 10+2 इसमें कोई कॉमर्स वाला नहीं भरा बच्चा, जिनके पास पीसीएम थी उन्हीं बच्चों ने इसमें भरा है। तो ठीक है ना, और ट्वेल्थ वाले, टेंथ नहीं, इसमें ट्वेल्थ मांगेंगे, तो आप खुद अंदाज़ा लगा सकते हो भाई जिस एग्ज़ाम में ट्वेल्थ मांगेगा उसका पेपर का लेवल काफ़ी सही आने वाला है, ठीक है ना। कोई ऐसा पेपर का लेवल नहीं है, काफ़ी अच्छे लेवल का पेपर आएगा आपका इसमें CISF का। ऐसा नहीं काफ़ी हार्ड आएगा, पर इतना ईजी भी नहीं आएगा। जैसे बहुत से यूट्यूबर कह रहे हैं बहुत ईजी आएगा, तो भाई मैं बता दूँ ईजी बिल्कुल भी नहीं आएगा, क्योंकि आपको एक इस हिसाब से भी अंदाज़ा लगा सकते हो कि 120 मिनट में आपको 100 क्वेश्चन करने को मिल रहे हैं। तो अगर वो ईजी दे रहे हैं तो भाई बहुत से बच्चा 60-70 मिनट में भी कर देगा, तो ईजी बिल्कुल भी नहीं आएगा। एक सौ बीस बीस मिनट में 100 क्वेश्चन आपको टाइम लेंदी के हिसाब से भी देंगे और अच्छे अच्छे क्वेश्चन भी देंगे, ठीक है ना, ये मैं बता दूँ। और पिछली बार का भी अगर आप पेपर इसका देख लो, 2017 में जो पेपर हुआ था उसका ही पेपर ईजी बिल्कुल भी नहीं था, ठीक है ना, क्योंकि जहाँ पे ten plus two P C M की बात आ जाती है वहाँ पे कहीं ना कहीं थोड़ा सा पेपर हल्का सा हार्ड ज़रूर होता है। वो आप चाहे फिजिक्स केमिस्ट्री के भी कोई क्वेश्चन उसमें ज़रूर जुड़ते हैं जी एस जी के में, ठीक है। सो इसी को ओरिएंटेड देखते हुए मैं आपको आज एक दोस्तों गाइड बताने वाला हूँ, ठीक है ना, क्योंकि बहुत से बच्चे कमेंट करते हैं कि सर आप पेपर का आपने लेवल तो आपने पहले भी वीडियो में जैसे बता रखा है, ठीक है ना, और हम मानते भी हैं पेपर का लेवल काफ़ी अच्छे लेवल का आएगा, बट सर आप एक कोई ऐसे हमें बुक भी बताओ जिससे हम पढ़ के हमारा हमारा हंड्रेड परसेंट शॉर्ट शॉर्ट हम सिलेक्शन माने, ठीक है। तो इसी को देख नज़र मद्देनज़र रखते हुए मैं आज आपको एक बुक बताने वाला हूँ, ठीक है ना, चक्षु प्रकाशन की वो बुक है। तो चलिए मैं आपको उसका कवर पेज दिखाई देता हूँ बिना कुछ देरी करते हुए। तो दोस्तों ये जो आप अपनी स्क्रीन में देख पा रहे होंगे, ठीक है ना, चक्षु प्रकाशन की ये बुक है, ठीक है। ये इसका आपका फ्रंट पेज है, फ्रंट कवर है, और वाकई में बहुत अच्छी बुक है और सिर्फ और सिर्फ CISF वालों बच्चों के लिए ही ये बना रखी है, ठीक है। सबसे बड़ी बात इस बुक की ये है कि ये आपका बिल्कुल जो इसका सिलेबस है बिल्कुल tick to tick oriented CISF को ही देख के बना रखा है। दूसरी सबसे अच्छी बात इसकी मुझे ये भी लगी, क्योंकि मैंने खुद ये बुक यूज़ कर रखी है, ठीक है ना, ये गाइड मैंने खुद यूज़ कर रखी है। तो दूसरी मुझे सबसे अच्छी बात इस गाइड की ये लगी कि इसमें जो आपका बिल्कुल जो लैंग्वेज है वो हर एक बच्चा समझ सकता है, चाहे वो आपका गाँव से है या शहर से, वो हर एक बच्चा लैंग्वेज समझ सकता है, ठीक है ना। बुक तो अगर मैं बता दूँ बहुत सी अच्छी बुक भी होती है, बट उसमें लैंग्वेज इतनी हार्ड होती है कि हर एक बच्चा समझ नहीं पाता। पर ये अच्छी के साथ साथ मतलब CISF से तो बिल्कुल ओरिएंटेड इसका सिलेबस है ही, प्लस इसमें लैंग्वेज भी आपको बहुत सिंपल तरीके की दी गई है जो हर बच्चा आराम से समझ सकता है, ठीक है ना, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट। तो ये आपका इसका फ्रंट पेज है, फ्रंट कवर है आपका इस बुक का, ये आप देख भी पा रहे होंगे, ठीक है। और इस गाइड ये का ये आप ये गाइड का दूसरा पेज हो गया आपका, एस आर आर पब्लिकेशंस की बुक है, ये आपका नंबर है, यहाँ से आप ले भी सकते हो, जैसे कि आप स्क्रीन में देख पा रहे हो। दूसरी सबसे बड़ी बात, बिल्कुल मैं जैसे बताया था आपको एग्जाम्स को ओरिएंटेड रखते हुए आपका सिलेबस है, तो ये देख लीजिए आप, बिल्कुल जो सिलेबस आपका CISF में है वही सिलेबस सेम टू सेम आपका इन्होंने इस गाइड में दे रखा है, ठीक है। रीजनिंग 25 मार्क्स, जनरल नॉलेज अवेयरनेस 25 मार्क्स की है, 25 क्वेश्चन, मैथमेटिक्स 25 क्वेश्चन 25 मार्क्स और English या Hindi में से 25 क्वेश्चन 25 मार्क्स। इनकी गाइड में ऐसी बात नहीं कि आपको English English मिलेगी, English और Hindi दोनों मिलेगी, ठीक है ना। English भी मिल जाए, English सब्जेक्ट भी मिल जाएगा और Hindi सब्जेक्ट भी मिल जाएगा, वही टाइम 120 मिनट में। दूसरी सबसे बात इन्होंने ये भी दे रखी है कि गाइड में आपका इसमें इन्होंने प्रैक्टिस सेट्स भी दे रखे हैं, ठीक है ना। ये आप देख सकते हो, इतने सारे प्रैक्टिस सेट है, लगभग 20 के करीब प्रैक्टिस सेट है। और मैं आपको बता दूं, अगर आपने इस गाइड से तैयारी करोगे, ठीक है, और गाइड से तैयारी करने के बाद प्रैक्टिस सेट भी ये लगाओगे, तो आपका जो मोराल है, कॉन्फिडेंस है, खुद भी खुद ही ऊपर चले जाएगा। आप खुद ही समझ जाओगे कि हाँ, हमें आप पेपर क्लियर करने से कोई नहीं रोक सकता, ठीक है ना। क्योंकि मैं बता दूं, फिर से मैं बताना चाहूँगा, बहुत सिंपल लैंग्वेज में बुक है और काफ़ी अच्छी, बिल्कुल एग्जाम ओरिएंटेड बुक है, ठीक है ना, चक्षु प्रकाशन की। तो दोस्तों अगर आपको ये बुक खरीदनी है तो इस वीडियो के DESCRIPTION में मैं लिंक दे दूँगा, ठीक है ना, इस, इसकी बुक्स का। एंड साथ ही अगर आपको ऑनलाइन नहीं खरीदनी तो ऑफलाइन भी आप अपने नियर बाई जो स्टोर्स है वहाँ से ख़रीद सकते हो, ठीक है। सो दोस्तों अगर आपको ये बुक ऑफलाइन भी खरीदनी है तो मैं आपको एक बार इसका फ्रंट पेज फिर से दिखा देता हूँ, ठीक है ना। चक्षु प्रकाशन की CISF है, क्योंकि ऑनलाइन तो आप यहाँ से खरीद सकते हो मेरी वाली वीडियो से, बट अगर ऑफलाइन खरीद, खरीदनी है तो ये आपका ये फ्रंट पेज है, इस फ्रंट पेज को देख के आप खरीद सकते हो, ओके। तो अब बात कर लेते हैं इसकी Cuttoff की, बट उससे पहले मैं 2017 में जो Cuttoff गई थी उसके वो, वो बता देता हूँ कितनी कितनी गई थी। फिर उसके बाद मैं आपको इस बार जितनी Cuttoff जाने वाली है उसका भी मैं आपको आइडिया बता दूंगा, ठीक है। तो उससे पहले मैं बता दूं आपका 2016 में जो Cuttoff गई थी आपकी जनरल वालों की, क्योंकि 2016 में भी यही सेम पैटर्न था एग्जाम का, 100 मार्क्स के 100 क्वेश्चन थे, यही आपका मैथ्स, Hindi, रीजनिंग, मतलब Hindi या English में से कोई एक, रीजनिंग और आपका जीएसजी का आई थी। तो जो Cuttoff आपकी गई थी, फाइनल जो मेरिट आपकी गई थी जनरल वालों की, वो आपकी गई थी 67, ठीक है ना। वहीं ओबीसी की आपकी जो गई थी 64 गई थी और एससी एसटी की और भी कम गई थी, ठीक है ना। तो कहने का मतलब इतनी ज़्यादा Cuttoff नहीं गई थी। बट मैं बता दूं अगर दोस्तों इस बार कंपटीशन काफ़ी हाई लेवल का है, चाहे आप यूपीएसआई में देख सकते हो, ठीक है ना। तो इस बार Cuttoff 100% ज़्यादा जाने वाली है और इस बार आप कम से कम 75 प्लस मान के चलो जनरली Cuttoff, जनरल और ओबीसी Cuttoff पक्का 75 प्लस जाएगी। एससी एसटी की भी काफ़ी पिछली बार से हाई Cuttoff जाएगी, बट 75 प्लस तो 100% जानी ही है, ठीक है ना। ये बात मैं बता दूँ क्योंकि भाई कंपटीशन आप यूपीएसआई में भी देख सकते हो और यूपीएसआई में तो बहुत कम बच्चों ने फॉर्म भर रखा था, इसमें बहुत बच्चों ने फॉर्म भर रखा है क्योंकि इसमें सिर्फ आपकी ट्वेल्थ मांगी है सिंपल पीसीएम से, ठीक है ना। बल जबकि यूपीएसआई में काफ़ी कंडीशन दे रखी थी, उसमें ओ लेवल का भी सर्टिफिकेट चाहिए था, फिर भी इसमें इतनी हाई Cuttoff गई। तो इसमें भी हाई Cuttoff जाने का बहुत रीज़न है क्योंकि इसमें काफ़ी बच्चों ने फॉर्म भी भरा है अब की बार, ठीक है ना।
और मैं बता दूँ, ऐसी बात नहीं, रेस काफ़ी रेस भी बहुत बच्चे क्लियर कर लेंगे, तो असली कंपटीशन रिटर्न में ही है, ठीक है। तो मैं बता दूँ आपके पचहत्तर plus cut off hundred percent आप मान के चलो, और आपको पेपर क्लियर करना है तो आपको एट्टी प्लस लाने पड़ेंगे फाइनल मेरिट के लिए, ठीक है ना। एट्टी प्लस एट्टी प्लस अपना प्रैक्टिस सेट में निकाल लो, जब भी आप वहाँ जाकर पचहत्तर प्लस कर पाओगे एग्जाम में, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही बताना था, बाकी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दिया करो, शेयर कर दिया करो, और भाई चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दिया करो। सब्सक्राइब का कोई पैसा नहीं होता, लाल कलर का बटन को सब्सक्राइब उसे ज़रूर दबा देना प्लीज़, ठीक है। ओके, जय हिंद।